हेलो फ्रेंड्स यदि आप एक रॉट्वीलर लवर है डॉग लवर है जिसमें आप रॉट्वीलर को बहुत ही जादा पसंद करते हैं तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ही बढ़िया और बहुत ही रोमांचक वीडियो साबित होने वाली है आज बात करने के लिए जिस तरह से आप लोग ने टॉपिक जानी लिया है आज बात करने के लिए हमारे पास एक रॉट्वीलर है रॉट्वीलर एक इंडिया का या आउट ओफ इंडिया का पूरे वर्ल्ड का बहुत ही जाना माना बहुत ही जादा पॉपुलर ब्रीड है आद भी आप देखते होंगे कई बार जो है इस ब्रीड को हर जगा आप नहीं पाएंगे बहुती रेयर चुनिंदा लोगों के पास ही आपको यह ब्रीड देगेगे इसके पीछे कारण क्या है और यह घर में पालने लायक है कि नहीं अग्रेसिव होते हैं कि नहीं इसी सब व कोचने वाली हो सके तो आज देख सकते हैं मैं अपने फार्म पर फिर से आया हुआ हूं इस समय मैं अपने रॉट्वीलर के पास हूं यह रॉट्वीलर है दो साल की इसका नाम हाइना है यह मेरी फीमें रॉट की फीमेल है और बहुत यह अच्छी जैन्विन सोवर ब्रीड आज रॉट्वीलर का जो नाम है Basically Friends यह जर्मनी के चोटे से शहर रॉट्वाइल से पढ़ा रॉट्वाइल में जब रोमन लोग माइग्रेट करके जर्मनी में रहने आया थे रॉट्वाइल नाम के शहर में इस्पेशली तो वहाँ पे वह रॉट्वीलर का यूज करते थे एक स्पमाल करते थे एक समान तक ले जाने के लिए और बहुत ही ताफत्वर होने कारण ये खारी होती शीज़ों को छीच सकते थी शमता होती थी कि भारी से भारी चीजों कोई खीच लें तो सबसे पहला जो भारत जो विश्व में इसका यूज देखने को मिना वहां से मिला उसके बाद से ब्रीड बहुती पॉपुलर होने लगी कई कारणों से फिर बीच में जब ट्रेन वगरा आगे और भी संशादन आगे एक समान को दूसरी लगे जाने के लिए इनकी पॉपुलरिटी कम हो गई इस वजह से यह ब्रीड बहुती ज़्यादा विलूप्त होने की कागार पर आ गई फिर उसके बाद धिरे धिरे करके इसको सेना में सेना में जो है इसको जगह मिली सेना में जगह मिलने के कारण बहुती ज़्यादा प रॉट्वीलर बेसिकली डॉग कि अगर हम नेचर की बात करते हैं नेचर इनका बहुत ही सुवर होता है यह अग्रेसिव डॉग है यह बोलना बिल्कुल गलत होगा फ्रेंच जी है रॉट्वीलर बिल्कुल अग्रेसिव डॉग नहीं होते हैं रॉट्वीलर जो होते हैं यह करता है कि आप किस तरह से इनकी परवरिश करते हैं अगर आपके पास रॉडवीलर है आप चाहते हैं कि वह बहुत ज्यादा अग्रेसिव ना हो बहुत ज्यादा आकरमक ना हो तो इसके लिए आपको कुछ का ध्यान रखना पड़ेगा कि इनको ज्यादा सोशलाइज करिए घर परिवार में घर में ज्यादा सोशलाइज करिए और इसको अपस में लोगों से मिलने जुलने का मौका दीजिए अगर आप ऐसा करते हैं तो बिल्कुल भी कभी ऐसा नहीं हो सकता है कि रॉडवीलर अग् तो जुह है इसको अगरेसिव के तार्फ पे देखे तो ये वहीं देखने को अगरेसिव मैं जहां पर這邊 के लिए प्रनज जाएं है कि नहीं तो मैं आपको बताना चाहँ हो फ्रेंड्स की फ्रॉस्ट टाइम ओनर भी इसको बहुती असानी तरीके से पाल सकते हैं मेल को थोड़ा सा वाइट करिए आप फीमेल पर जादा कॉंसेट्रेट करिए क्योंकि नेचर बहुत सोवर होता है घर वालों पर बिलकुल एक बात को मैं और रिपीट करना चाहूंगा रॉट वीलर एक ऐसा डॉग होता है जो आपके बनाने के उपर होता है अगर अच्छी तरीके से आप उसको सोशलाइज कर रहा है अपने घर परिवार में गुलने मिलने के लिए छोड़ रहा है तो बिलकुल कभी उसका एगरसिव रूब आपको देखने को नहीं मिलेगा इसके प्यार करने का तरीका दुलार करने का तरीका बाफी डॉग्स की मुकाबले काफी अलग होता है बहुत अच्छी से ये अपनी चीजों को हमसे व्यक्त करती है आप भी अगर आप एक रॉट वीलल लवल है और काफी दिन से आप कन्फ्यूज हैं कि मुझे कौन से ऐसा डॉग लेना चाहिए क्या रॉट वीलल रखना मिले रही उचित है कि नहीं तो बिलकुल आप इस बात को अपने दिमाग से निकाल लीजी आप इसको बहुत ही अच्छे से अपने घरों में पाल सकते है नेचर की बात होगी सारी चीजों की बात होगी बात करते हैं इसकी पावर पे मस्कूलर टक्षर पे और उसके सबसे बढ़िया पहचान पे आजकल breeders क्या करते हैं, mix breed दे देते हैं, cross breed दे देते हैं, original बोलके, तो rod wheeler की क्या पहचार होने चाहिए, rod wheeler basically मैं बता दू, दो type के होते हैं, German rod wheeler, American rod wheeler, जो German rod wheeler होते हैं, American rod wheeler से थोड़े से muscular body होती है, थोड़ी सी body का texture, उनका थोड़ा सा slightly अलग होता है, चेहरे का size होता है, वो भी broad और सुंदर होता है, यह समय हमारे पास German rod wheeler है, और rod wheeler की, सारी rod wheeler की पहचान होती है, जो mark होता है, जिस तरह से मैं आपको दिखा देता हूं, यह देखिए, जो चेहरे पे, इसके आखों के उपर, जो भूरा भूरा जो mark है, यह German में आखों के center में पाए जात है, दोनों आखों के, बीच में चोटे पपी पे बाद में मैं इस वीडियो को आपको differentiate करूंगा, और एक muscular personality होती है, जितना heavy bone रहेगा friends, जितना heavy bone रहेगा, मोटी हड़िया होंगी, पंजे चोड़े होंगे, उतनी अच्छी line का, उतनी अच्छी quality का, यह rod wheeler breed माना जाएग बहुत ही playful nature होता, अगर आप ऐसा play करा तो बिल्कुल आप यह ना समझे, कि यह आपो काटेगा, यह आपके साथ दुलार करेगा, यह उतनी bite force करेगा, जितना आप सह सकते हैं, देख सकते हैं, अगर इसके बारे में और भी जानकारी लेना हो, तो हमें बिल्कुल बेशक हमारी service all over India में आपको आपके घर तक पहुचा के देगी, घन्यवाद